Hello everyone, welcome to SSC INSIGHT. तो कुछ दिन पहले मैंने इंग्लिश का वोकैब strategy शेयर किया था आप लोगों के साथ, एंड उस वीडियो में ऐसे बहुत डिमांड आई कि ऐसे ही आप लोगों को एक मैथमेटिक्स का भी strategy चाहिए, तो इसलिए इस वीडियो में मैं आपके साथ वो maths का strategy शेयर करने जा रही हूँ। तो maths को मेनली हम दोनों तरीकों में डिवाइड कर सकते हैं, एक अरिथमेटिक पोर्शन और एक एडवांस पोर्शन। तो जब भी आप maths का preparation शुरू कर रहे हो तो पहले आपको अरिथमेटिक से शुरू करना चाहिए, अरिथमेटिक खत्म होने के बाद ही आपको एडवांस पोर्शन में जाना चाहिए। तो strategy शुरू करने से पहले मैं आपको एक क्लियरली बात बता देना चाहती हूँ कि ये वीडियो आगे आपका जो CGL CHSL exams आ रहे हैं उस एग्जाम्स के एस्पिरेंट्स के लिए नहीं है, ये कोई रिविजन strategy नहीं है, ये बिगिनर strategy है जो अभी उनका preparation SSC के लिए, SSC के डिफरेंट एग्जाम्स के लिए उनका preparation शुरू कर रहे हैं, वो सब एस्पिरेंट्स के लिए ये strategy है। एंड इसके साथ साथ ऐसे जो भी एस्पिरेंट्स है जो एक दो साल से आपका preparation कंटिन्यू कर रहे हैं बट उनका maths में कुछ ट्रबल है, कुछ प्रॉब्लम है, maths ठीक से इम्प्रूव नहीं हो रहा है, तो ये दोनों टाइप का एस्पिरेंट्स के लिए strategy है। ये रिविजन strategy नहीं है कि दो तीन महीने के अंदर जो आपका एग्जाम्स आ रहे हैं उस एग्जाम्स को टारगेट करके ये strategy मैंने नहीं बनाया है। तो जब आप बिगिनर हो, जब आप SSC का preparation शुरू करने वाले हो, तब प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन से ही आपका मैथमेटिक्स शुरू करना चाहिए। मैंने भी वही किया था। अगर मेरा कोई पुराना वीडियो देख सकते हो, जो बुक लिस्ट है वहाँ पे भी मैंने बोला है कि मैंने जब मेरा preparation शुरू किया था, मैंने पहले किरण का प्रीवियस ईयर सॉल्व पेपर से ही मेरा preparation शुरू किया था, क्योंकि प्रीवियस ईयर से अगर आप अपना preparation शुरू करते हो तो आपको एक क्लियर व्यू रहता है कि कौन से चैप्टर से किस टाइप का क्वेश्चन आता है। किरण का जो प्रीवियस ईयर सॉल्व पेपर है उसमें टाइप वाइज क्वेश्चंस रहता है, तो एक चैप्टर से कितने टाइप ऑफ क्वेश्चंस आ सकता है उस बारे में एक क्लियरली व्यू क्रिएट हो जाता है। तो उससे हमें समझ में आता है कि आगे हमें किस टाइप का maths को टारगेट करना चाहिए। एक बार आपका प्रीवियस ईयर का सॉल्व पेपर खत्म हो जाए उसके बाद आप कोई भी डिफरेंट बुक्स आप कर सकते हो जो भी आपको कन्वीनियंट लगे। तो कुछ महीना पहले मैंने एक MTS का maths strategy video शेयर किया था, जिसमें मैंने चैप्टर वाइज आपको बोला था कि आपको कौन से चैप्टर के बाद कौन से चैप्टर करना चाहिए। अगर आप उस तरीके से फॉलो करते हैं तो तभी आप एकदम राइट ट्रैक में रहेंगे, तभी आपका एकदम प्रॉपर तरीके से maths का preparation होगा। तो मैं इस वीडियो में भी वही जो पैटर्न है वही पैटर्न में आपका रूटीन बना है एकदम डे वाइज कि कौन सी चैप्टर आपको कितने दिन में कितना घंटा देने से आपका वो चैप्टर कंप्लीट होगा, ऐसे मैंने ये डेली रूटीन तैयार किया है। तो चलिए अब आपको कंप्यूटर स्क्रीन में दिखाते हैं कि आपको चैप्टर वाइज कैसे आगे बढ़ना है।
तो ये किरण का लेटेस्ट प्रीवियस ईयर सॉल्व पेपर है। तो अब ये देख लेते हैं इसका इंडेक्स में कि हमें हर एक चैप्टर्स को कैसे करना है। तो जैसे कि मैंने बोला कि फर्स्ट हमें क्या करना है, एवरेज से शुरू करना है, ठीक है। तो ये रहा एवरेज का चैप्टर। अब यहाँ पे मैं एक बात बताना चाहती हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस ऐसे लिखा है 519 ब्रैकेट में 316 प्लस 203। ये जो 203 है ये स्टार मार्क्ड है, ये इस बुक में नहीं है, ये यहाँ पे उनका जो ऐप है वहाँ पे अवेलेबल है। तो इसलिए मैंने सिर्फ जो इस बुक में अवेलेबल है, जितने नंबर क्वेश्चंस बुक में अवेलेबल है, मैंने सिर्फ उसका ही डे वाइज स्ट्रेटजी बनाया है। लास्ट मैंने एक इंग्लिश वोकैब का स्ट्रेटजी बनाया था, वहाँ पे कुछ लोग मुझसे पूछ रहे थे कि जो ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है जो कि ऑनलाइन अवेलेबल है वो वहाँ पे ऑनलाइन उनको फ्री में नहीं मिल रहा है, तो वो फ्री में आपको कैसे मिलेगा वो मैं आपको एक बार बता देती हूँ। ये किरण का बुक ओपन करने से ही ये फर्स्ट पेज में देखिएगा ऐसे एक स्क्रैच कार्ड मिलता है, हर बुक के साथ रहता है ये स्क्रैच कार्ड। तो ये स्क्रैच कार्ड पे यहाँ पे एक कोड होता है, इनका जो ऐप है ये ऐप डाउनलोड करने के बाद उनका ये जो कोड है, ये कोड यूज़ करने से आपको जो भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है जो इस बुक में नहीं है, ऑनलाइन इनके ऐप में अवेलेबल है, वो पूरा प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आपको फ्री में मिल जाएगा। कुछ लोग लास्ट वीडियो में मुझसे पूछ रहे थे कि वो पेड है, वो कैसे एक्सेस करे, तो इसलिए मैंने ये खुद ये कोड यूज़ करके देखा है एंड ये कोड यूज़ करने से सभी जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है वो अनलॉक हो जाता है। तो ये मैंने आपको बता दिया है, तो आप वो ऐप में जाके देख सकते हैं अदर्स जो भी आगे का क्वेश्चन है, क्योंकि इस बुक में 2010 के बाद से क्वेश्चन है, 1999 से 2010 तक का क्वेश्चन आपको इनका ऐप में मिलेगा। तो आप चलते हैं हमारे जो फर्स्ट चैप्टर है एवरेज, एवरेज से हम शुरू करेंगे। तो ये रहा एवरेज का चैप्टर। यहाँ पे पहले कुछ फॉर्मूलाज दिया है, वो फॉर्मूलाज आप एक बार गो थ्रू करके देख सकते हैं, उसके बाद आप अपना चैप्टर्स जो है वो शुरू करना, ठीक है। तो एवरेज चैप्टर में टोटल 316 क्वेश्चंस है एंड ये 316 क्वेश्चंस को आपको 6 डेज में कंप्लीट करना है। अगर आप 6 डेज में कंप्लीट करते हैं तो पर डे आपको एवरेज 52 क्वेश्चंस करना पड़ेगा। 52 क्वेश्चंस करने के लिए, जैसे कि आप बिगिनर हैं इसलिए मैं 52 क्वेश्चंस के लिए एटलीस्ट ढाई घंटा अलॉट कर रही हूँ, क्योंकि आप बिगिनर हैं आपको थोड़ा सा टाइम तो लगेगा, बट ये एवरेज का क्वेश्चन है, इजी है, बहुत कुछ यहाँ पे डिफिकल्ट नहीं मिलता है, तो इसलिए ये आपको जल्दी जल्दी हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऐसे टाइप वाइज है, ये मुझे बहुत अच्छा लगता है, मतलब टाइप वाइज अगर रहेगा तो आपको समझ में आएगा कि एक चैप्टर से कैसा टाइप का क्वेश्चंस आता है एंड हर टाइप का क्वेश्चंस आपको आता है कि नहीं वो भी आप चेक कर सकते हैं। इसलिए प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन सबसे बेस्ट होता है आपका प्रिपरेशन शुरू करने के लिए, ठीक है। तो इसके बाद यहाँ पे एक्सप्लेनेशन है, देखिए एक्सप्लेनेशन में यहाँ पर आपको बहुत सारा शॉर्टकट्स भी मिल जाएगा, बट जैसे कि आप बिगिनर है इसलिए मैं आपको प्रेफर करती हूँ कि एकदम डिटेल में, जैसे अपने स्कूल में वो डिटेल में पहले आपको maths कर लेनी चाहिए। आपको एक बार आ जाए सब कुछ, आपको अच्छे से maths करना आ जाए, उसके बाद आप जितना चाहे उतना शॉर्ट ट्रिक्स सीख लो, ठीक है। इसके साथ साथ मैं ये भी बता दूं, अगर आप mock test के लिए कोई ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ढूंढ रहे हैं तो टेस्टबुक एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है mock test के लिए। यहाँ पे एक ही Testbook Pass के अंदर डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के लिए, जैसे कि SSC, rail, bank, UPSC, defence, police, teaching, state government and all other exams के लिए आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगा। 470 से भी ज़्यादा एग्जाम्स के लिए 34000 से भी ज़्यादा mock test इस प्लेटफॉर्म में अवेलेबल है। एंड इसके साथ साथ 5000 से भी ज़्यादा प्रीवियस ईयर पेपर्स टेस्टबुक के प्लेटफॉर्म में अवेलेबल है। एक ही Testbook Pass के अंदर सिर्फ 470 एग्जाम्स के लिए टेस्ट सीरीज नहीं, उसके साथ साथ डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के लिए यहाँ पे ऑनलाइन कोर्सेज भी अवेलेबल है। एक साल का Testbook Pass मिलता है 399 में and life time Testbook pass जो कि है 3 साल के लिए वैलिड, वो 599 में मिलता है। But SSCIN coupon code डालने से आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिलेगा। तो अगर डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के लिए test series and online courses both अगर किसी को चाहिए तो वो एक ही Testbook Pass के अंदर मिल सकता है। अगर आपको लेना है तो आप SSCIN coupon code use करके ले सकते हैं। टेस्टबुक से जुड़े हर इंपॉर्टेंट लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एवरेज के बाद आते हैं ratio and proportion, alligation mixture. Ratio and proportion and alligation mixture ये दोनों सेम टाइप का चैप्टर है, इसलिए इस दोनों को कंबाइन करके टोटल 455 क्वेश्चंस होता है। रेशियो एंड प्रोपोर्शन से आपका 344 questions and alligation and mixture से आपका 111 क्वेश्चंस है। तो जो भी इनके सामने फॉर्मूलाज है, ये फॉर्मूलाज आप एक बार देख लेना, आपके लिए अच्छा है। ये फॉर्मूलाज यहाँ पे शॉर्टकट में भी कैसे कर सकते हो वो भी यहाँ पे लिखा है, तो वो छोड़िए, पहले एकदम सिंपल मेथड में कैसे करते हैं वही आपको समझना ज़्यादा ज़रूरी होता है। उसके बाद आप तो जितना चाहे उतना शॉर्ट ट्रिक्स सीख लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ratio proportion and alligation and mixture से टोटल 455 क्वेश्चन है जो आपको 10 दिन में खत्म करना है। अगर 10 दिन में आप खत्म करते हैं तो पर डे आपको अराउंड 45 क्वेश्चंस करना पड़ेगा, ठीक है। एलिगेशन मिक्सचर्स आपका हो जाने के बाद टाइम एंड वर्क पे आप आ जाएंगे। टाइम एंड वर्क एंड इसके बाद का जो चैप्टर है वो है पाइप एंड सिस्टर्न। तो ये दोनों भी सेम टाइप का चैप्टर है, यहाँ से सेम टाइप का क्वेश्चन आता है, मतलब इसका जो पैटर्न है वो सेम टाइप का होता है, तो इसलिए ये दो चैप्टर आप एक साथ करेंगे। टाइम एंड वर्क से टोटल 340 क्वेश्चन है एंड इसके बाद पाइप एंड सिस्टर्न का जो चैप्टर है उसमें टोटल 75 क्वेश्चन है। पाइप एंड सिस्टर्न से एक ही टाइप का क्वेश्चन आता है, उतना कुछ डिफिकल्ट उसमें आता नहीं है, तो इसलिए एकदम छोटा सा चैप्टर है पाइप एंड सिस्टर्न का। तो ये दोनों चैप्टर टोटल मिला के होता है 415 नंबर क्वेश्चंस। 415 नंबर क्वेश्चंस आपको 7 डेज में कंप्लीट करना है। That means आपका पर डे अराउंड 60 क्वेश्चंस खत्म करना है, ठीक है। तो 60 क्वेश्चंस करने के लिए मैं ऐसे ढाई से तीन घंटे में आपको हो जाएगा, क्योंकि आगे का जो भी चैप्टर्स है वो करते करते आप यहाँ तक आएंगे एंड तब तक आपका स्पीड थोड़ा बहुत बढ़ जाएगा। तो ऐसे आपको डेली टारगेट करके बैठना है कि हाँ आज मैं ये तो खत्म करके ही रहूंगी। जो भी मैं आपको रूटीन दे रही हूँ वो आप फॉलो करना, तो उसमें आपका ही भला ही है, क्योंकि ये मैं एकदम टारगेट आपके लिए बना दिया जिससे कि आपको अलग से रूटीन ना बनाना पड़े। आपके लिए ये रूटीन मैंने बना दिया कि हर दिन आप ये चैप्टर से इतने नंबर ऑफ क्वेश्चंस करो। एक फुल बुक को, एक फुल अरिथमेटिक पार्ट को कैसे खत्म करना है, डे वाइज कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस करना है, कौन से चैप्टर से करना है, कितना टाइम देना है, ये सब मैंने एकदम टाइम टेबल की तरह यहाँ पे आपको बना दिया है। तो इसका अकॉर्डिंग अगर आप चलेंगे तो आपका टाइम का अंदर अच्छे से ये खत्म हो सकता है। ओके, तो time and work and pipe and cistern के बाद आता है time and distance and boat and stream का चैप्टर, ठीक है। ये भी दोनों सेम टाइप का क्वेश्चन आता है यहाँ से। टाइम एंड डिस्टेंस से बहुत वैरायटी का क्वेश्चंस देखने को मिलता है, बट बोट एंड स्ट्रीम से तीन चार टाइप का ही क्वेश्चंस आता है, बहुत ज़्यादा टाइप का क्वेश्चंस नहीं आता है। बट अगर वो डिटेल में करेंगे तो उसमें बहुत टाइम लगता है, क्योंकि बोट एंड स्ट्रीम का जो कैलकुलेशन होता है वो थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा होता है। ये टाइम एंड डिस्टेंस से ट्रेन का जो सम आता है वो बहुत फेमस है, मतलब वो तो एकदम SSC का फेवरेट क्वेश्चन है, वहाँ से तरह तरह का क्वेश्चंस देखने को मिलता है। एंड जो मैंने आपको बताया था कि 1999 से 2010 का जो क्वेश्चन है वो ऑनलाइन अवेलेबल है, तो आप वो, वो ऐप में जाके वो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो। वो जो स्क्रैच कार्ड सामने है उसका कोड डाल के ही वो आपको मिल जाएगा। ओके, तो ये टाइम एंड डिस्टेंस का जो चैप्टर है इसमें आपको three zero three number of question है। इसके बाद ये बोट एंड स्ट्रीम का चैप्टर, ये बोट एंड स्ट्रीम में सिर्फ sixty three number of question है। तो total time and distance and boat and stream इन दोनों को मिला के हो गया आपका three sixty six questions. Three sixty six questions को आपको सिक्स डेज में खत्म करना है। That means आपको पर डे ओनली 61 क्वेश्चंस करना है, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। देखिए क्या होता है कि अगर आप डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चंस करेंगे, आई I mean mean, अगर आप 60 डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चंस करते हैं तो आपको ज़्यादा टाइम लगता है। बट आप एक ही टाइम एंड डिस्टेंस का एंड बोट एंड स्ट्रीम का एक ही टाइप का क्वेश्चंस अगर आप 60 करेंगे तो आपको उतना टाइम नहीं लगेगा जितना टाइम आपको डिफरेंट डिफरेंट सम करने में लगता है, ठीक है। आप एक ही टाइप का सम कर रहे हो, सोचो ना, एक ही टाइप का सम कर रहे हो, दस एक ही टाइप का सम है, तो आपको कितना टाइम लगेगा एक ही टाइप का सम करने में। तो इसलिए नंबर अगर थोड़ा सा ज्यादा भी लगता है तो वो उतना टाइम आपको नहीं लगेगा। पहले हमें क्या करना पड़ता है, अगर पूरा आप प्रीवियस ईयर एक बार गो थ्रू कर लेना तो आपका एकदम एक माइंड में एक मैप बन जाएगा कि हाँ इस चैप्टर से तो ये टाइप का क्वेश्चन ही आता है। Time and distance and boat and stream के बाद अब हम आएंगे परसेंटेज के चैप्टर में। तो ये परसेंटेज का chapter, profit and loss and discount, ये तीनों जो चैप्टर है इसका सोर्स ये परसेंटेज ही है। मतलब आप एक बार अच्छे से ये परसेंटेज सीख जाए उसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस इसके ऊपर बेस्ड ही होता है, प्रॉफिट एंड लॉस एंड आपका डिस्काउंट का चैप्टर। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसका कोई कंपेरिजन ही नहीं है, ये इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारे मैथमेटिक्स में। यहाँ पे टाइप वाइज क्वेश्चन है, तो जो मैंने आपको पहले बताया था कि अब जब भी कोई भी चैप्टर्स करेंगे, जो भी सम आपको लगता है कि ना ये मुझे थोड़ा सा टफ लग रहा है, ये मुझे और एक बार देखना चाहिए, एक बार रिपीट करना चाहिए, वो आप टिक करके रखेंगे। टिक करके रखेंगे तो आपका पूरा जो पार्ट है वो पार्ट खत्म होने के बाद आप वो टिक मार्क वाला क्वेश्चंस रिवाइज करेंगे, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, ठीक है। तो ये परसेंटेज चल रहा है, परसेंटेज के बाद आएगा प्रॉफिट एंड लॉस एंड उसके बाद डिस्काउंट। तो ये percentage, profit and loss and discount, ये तीनों चैप्टर खत्म होने के बाद आपको जो भी आप टिक करके रखेंगे वो टिक मार्क वाला क्वेश्चंस आप रिवाइज के दिन रिवाइज करेंगे। तो परसेंटेज से 342 क्वेश्चन है, प्रॉफिट एंड लॉस से 377 क्वेश्चन है एंड डिस्काउंट से 291 क्वेश्चन है। ये तीनों चैप्टर को मिलाकर टोटल 1010 क्वेश्चंस होता है। ओके, 1010 क्वेश्चंस आप 17 डेज में कंप्लीट करोगे। टाइम लेके करना होगा क्योंकि आप बिगिनर हो, आपको टाइम देना पड़ेगा। ये मैं कोई आगे आने वाले CGL और CHSL के लिए नहीं बना रही हूँ। मैं कोई भी अनरियलिस्टिक से चीज़, कोई भी अनरियलिस्टिक जो पॉसिबल नहीं होता है, ऐसा कुछ स्ट्रैटेजी बनाने का कोई मतलब नहीं होता एंड वो मैं बनाती भी नहीं। जैसे मैंने ख़त्म किया था, जैसे स्ट्रेटजी मेरा था, बिल्कुल वैसा ही स्ट्रेटजी मैं आपके लिए डे वाइज बनाती हूँ। अब जब मैं बनाती थी तब तो मुझे उतना एक्सपीरियंस नहीं था, बट अब मुझे एक्सपीरियंस है, तो उस एक्सपीरियंस को मैं यूज़ करके आप लोगों के लिए ये डे वाइज स्ट्रेटेजी बना रही हूँ। तो discount, profit and loss and percentage, ये तीनों चैप्टर मिलाकर 1010 क्वेश्चन है, आपको 17 डेज में खत्म करना है। दैट मीन्स आपको पर डे अराउंड 60 क्वेश्चंस करना है। तो ये पर डे 60 क्वेश्चंस करने के बाद आफ्टर 17 डेज आप एक डे रिवीजन के लिए रखोगे। उस दिन में आप ये profit and loss, percentage, discount, ये सभी चैप्टर्स से जो भी आपको टफ लगा, जो आपने टिक करके रखा है, जो आपको लगता है कि आपको और एक बार प्रैक्टिस करना चाहिए, वो वो रिवीजन के दिन आप ट्राई करोगे। ऐसे पार्ट वाइज हर एक पार्ट खत्म होने के बाद आप एक दिन रिवीजन के लिए रखोगे, जैसे मैंने ऑलरेडी आपको बताया है। ओके, इसके बाद हम करेंगे सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट का पार्ट। तो सिंपल इंटरेस्ट में टोटल 161 क्वेश्चन है एंड कंपाउंड इंटरेस्ट में टोटल 226 क्वेश्चन है। ये दोनों का मिलाकर टोटल 387 क्वेश्चंस होता है, जो आपको 6 डेज में खत्म करना है। दैट मीन्स आपको पर डे अराउंड 64 क्वेश्चंस करना है। देखिए सिंपल इंटरेस्ट में बहुत ही इजी टाइप का क्वेश्चन आता है। सिंपल इंटरेस्ट में ऐसा कुछ है ही नहीं जो आपको टफ पूछे, ठीक है, सिर्फ फॉर्मूला है और कुछ भी नहीं है। तो ये एकदम मतलब कुछ सेकंड्स की साम होता है। आप अगर बिगिनर भी हो तब भी आपको कुछ सेकंड्स लगेगा ये सिंपल इंटरेस्ट करने में, ठीक है, चाह के भी आप ज़्यादा टाइम नहीं ले सकते। अब कंपाउंड इंटरेस्ट में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है चीज़ें, कुछ ऐसे क्वेश्चंस पूछता है जो टाइम टेकिंग है, थोड़ा सा लॉन्ग कैलकुलेशन से। आप अभी बिगिनर हो तो इसलिए मैं आपको सलाह दूंगी कि आप ये लॉन्ग कैलकुलेशन से ही कैलकुलेट करके पहले सीख लो अच्छे से, उसके बाद बहुत आपको शॉर्ट ट्रिक्स मिल जाएगा, आप आराम से वो शॉर्ट ट्रिक्स सीखते रहना। बट पहले डिटेल में maths करना सीख लो, ये ज़रूरी होता है, ठीक है। तो कंपाउंड इंटरेस्ट करने में हो सकता है कि आपको थोड़ा सा टाइम लगे, ठीक है, तो इसलिए टोटल जो चैप्टर है simple interest and compound interest आप 6 डेज में खत्म करोगे। तो उसके बाद बचता है एक ही चैप्टर डेटा इंटरप्रिटेशन। तो ये आ गया डेटा इंटरप्रिटेशन का चैप्टर। ये लास्ट हमारा टॉपिक है अरिथमेटिक का। ये ऐसा एक चैप्टर है जो आपने इतने दिन जो भी किया, एवरेज किया, percentage, profit and loss, discount, सभी टाइप का जो चैप्टर आपने किया वो सभी का यूज आपका ये चैप्टर में होगा, इसलिए ये चैप्टर हमें लास्ट में करना है, ठीक है। तो डेटा इंटरप्रिटेशन में टोटल आपका 1107 नंबर ऑफ क्वेश्चन है। तो क्या होता है कि यहाँ पे एक क्वेश्चंस का 5 सब क्वेश्चंस होता है, ठीक है। आगे का कुछ क्वेश्चन है जहाँ पे एक क्वेश्चन का 4 सब क्वेश्चन है, बट अभी का जो क्वेश्चन पैटर्न है वो यही आता है कि एक क्वेश्चन के अंदर 5 आपका सब क्वेश्चंस दिया जाता है, ठीक है। तो उस हिसाब से मैंने टोटल 1105 क्वेश्चन लिया है, उसका 5 पेयर्स से आपको करना है, इसलिए टोटल 221 पेयर्स होता है। तो 221 पेयर्स को आपको 11 डेज में खत्म करना है। That means आपको पर डे 20 पेयर्स करना है। 20 पेयर्स मतलब 100 क्वेश्चंस। तो ये 100 क्वेश्चंस ऐसे ही सिर्फ आपको एवरेज, एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, नहीं तो प्रॉफिट एंड लॉस, ऐसे ही कुछ क्वेश्चंस मिलता है। तो आप सब कुछ इतना दिन प्रैक्टिस करने के बाद आप ये क्वेश्चंस करेंगे तो मुझे नहीं लगता कि आपको 100 क्वेश्चंस करने में बहुत दिक्कत होगा। आप अगर 3 घंटा देते हैं तो आपको ये 100 क्वेश्चंस पर डे हो जाएगा, ठीक है। ऐसे करके आप 11 डेज में ये चैप्टर खत्म करेंगे एंड आप, अ, टिक करके रखेंगे, मार्क करके रखेंगे कि आप कौन से क्वेश्चंस, कौन से टाइप का क्वेश्चंस आपको थोड़ा सा हार्ड लग रहा है, वो आप ट्वेल्थ डे में जाके, मतलब हमारा 70 डेज strategy का लास्ट डे में जाके वो रिविजन आप करेंगे, ठीक है। तो हमने ये पूरा जो अरिथमेटिक का जो strategy है, ये पूरा arithmetic strategy का टोटल 7 पार्ट में डिवाइड किया है। 7 पार्ट के हर एक पार्ट के बाद आपको रिवीजन करना है एंड रिवीजन करने के बाद ही आपका नेक्स्ट पार्ट को स्टार्ट करना है। तो ऐसे करके टोटल 70 डेज का strategy यहाँ पे खत्म होता है। So that's all. I hope कि मेरे ये बनाया हुआ डेली रूटीन से आपको फ़ायदा हो। अगर आप ये रूटीन फॉलो करते हैं तो मुझे लगता है कि आप एकदम प्रॉपर वे में जाएंगे एंड आपका जो preparation है वो बहुत ही तगड़ा preparation होने वाला है। तो चलिए बहुत अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। That's all, thank you.